Hello everyone, this is Dr. Anurag Baghel and welcome to your favorite channel Sankalp Bharat, जहां बच्चों आपको बेस्ट ऑफ क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है, जिसका हम वादा करते हैं कि आपको जो एजुकेशन प्रोवाइड की जा रही है वो बेस्ट होगी और वो हमने संकल्प लिया हुआ है। अब आखिरी का टाइम चल रहा है और आप लोगों को पता है यार, एक जो टॉपिक नया ऐड हुआ practical chemistry का, जिसमें हमको बात करना था सॉल्ट एनालिसिस के बारे में कि यार कौन से कैटायन किसी सॉल्ट में प्रेजेंट है या किसी सैंपल में प्रेजेंट है, उसका टेस्ट कैसे करेंगे, कौन सा कैटायन है कौन सा एनायन है। तो इसको प्रॉपर तरीके से बेटा फ्लो चार्ट के फॉर्म में, मेरा ये मानना है कि यार 40-50 मिनट के वीडियो में जितने बेस्ट वे में मैं आप लोगों तक लेके आ सकूं, मैं आपके सामने आया हूं। तो शुरू करने हम जा रहे हैं मेरे बच्चे। कभी भी हम सॉल्ट एनालिसिस करते हैं तो लॉजिक समझिएगा, हमें पहचान करनी होती है कौन सा कैटायन प्रेजेंट है कौन सा एनायन प्रेजेंट है। तो यार हमारे सिलेबस में जो हमको कैटायन और जो एनायन जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है और जिनसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, मैं आप लोगों के सामने लेके आ चुका हूं। आखिरी के टाइम में ये वीडियो जरूर देख लो, चार से आठ मार्क्स पक्के हैं, चार से आठ मार्क्स आप लोगों के पक्के हैं, मतलब पक्के हैं, मतलब पक्के हैं। चलिए हमें किन किन आयंस की पहचान हमको करनी है। चलिए हमारे पास हमको लेड प्लस टू कैटायन में, copper plus two, A L plus three, Fe plus three, Zn plus two, Ba plus two, calcium plus two, Mg plus two, N H four plus. ये जो कैटायन है मेरे बच्चे, इनको हम टोटल सिक्स ग्रुप में बांटते हैं। बोलो कितने ग्रुप में बांटते हैं? ग्रुप सिक्स में बांटते हैं। मतलब यह जीरो से शुरू करते हैं, फिर ग्रुप वन होता है, टू होता है, थ्री होता है, फोर होता है, फाइव होता है और सिक्स होता है। और हर किसी ग्रुप का एक पर्टिकुलर ग्रुप रिएजेंट होता है, हर ग्रुप का एक पर्टिकुलर ग्रुप रिएजेंट होता है, वो भी क्वेश्चन का डायमेंशन है। इसके अलावा सर अगर हमें एनायन की पहचान करनी है, एनायन की पहचान करनी है, हमको मेन जो एनायन पढ़ना है carbonate, sulphide, nitrite, nitrate, chloride, bromide, iodide, ठीक है। और एक और लिख लो, एसिटेट आयन भी अगर कभी पूछ ले, एसिटेट आयन भी पूछ लेता है, एसिटेट आयन। ये सारे एनायन हमको पढ़ने हैं। इनका टेस्ट क्या होगा? तो बेटा हमें किसी भी का भी आयन का टेस्ट करना है तो या तो आप टेस्ट कर सकते हैं कि कौन सी गैस इवॉल्व हो रही है, आप एसिड्स डालते हैं, गैस इवॉल्व हो रही है, ठीक है, गैस इवॉल्व हो रही है, उस गैस के बेसिस पे आप आयन की पहचान कर सकते हैं। या दूसरा सर आप पहचान कर सकते हैं कि यार इनके लिए पर्टिकुलर रिएजेंट कौन सा यूज करके, तो वो सारी कहानी को अपन डिटेल में समझेंगे। तो एक बार जोश और जुनून के साथ बेटा कुछ देर का वीडियो किसी कोने में बैठ जाओ और कहानी को एकदम डिटेल में मेरे साथ समझने के लिए तैयार हो जाओ। चलिए अब लॉजिक सुनना, अगर हमको ये पढ़ना है तो सबसे पहले हम ये जो कैटायन या एनायन होते हैं, मतलब केमिकल में, मतलब chemistry में कोई भी रिएक्टिंग स्पीसीज होती है, उन्हें कहते हैं रेडिकल्स। उन्हें क्या कहते हैं बेटा? रेडिकल्स। एकदम बेसिक से जाना, पूरे फ्लो चार्ट मैंने बना दिए, उन्हें हम कहते हैं रेडिकल्स। रेडिकल्स दो तरीके के होते हैं, एक होता है एसिडिक रेडिकल, एक होता है बेसिक रेडिकल। एक कौन सा होता है? एसिडिक रेडिकल होता है, एक होता है अपना बेसिक रेडिकल।
एसिडिक रेडिकल मतलब जो भी एनायन के रेडिकल होते हैं। मैंने अब भी आप लोगों को बताया हमारे पास कार्बोनेट है, सल्फाइड है, नाइट्राइट है, नाइट्रेट है, क्लोराइड है, ब्रोमाइड है, आयोडाइड है। एक होते हैं सर बेसिक रेडिकल जिसमें कौन सा पार्ट आता है, कैटायनिक पार्ट आता है, जैसे PbCl, Pb plus two, Zn plus two, Fe plus two, copper plus two, Ba plus two, Mg plus two, Ca plus two और NH4 plus. अब लॉजिक सुनना, कभी भी हम सॉल्ट एनालिसिस जब भी करते हैं तो हम सबसे पहले जो करते हैं कैटायन का टेस्ट लगा देते हैं, उसके बाद एनायन का लगाते हैं। अदरवाइज सॉल्ट एनालिसिस के दौरान ये जो कैटायन है ना, हिंड्रेंस पैदा करेंगे टेस्ट ऑफ एनायन में। ये एक बेसिक सा टर्म है, प्रैक्टिकली आप लोगों को पता होना चाहिए, प्रैक्टिकली आप लोगों को पता होना चाहिए। चलिए अब अगर मुझे एसिडिक रेडिकल की पहचान करनी है, बोलो किसकी पहचान करनी है, एसिडिक रेडिकल की पहचान करनी है। इनको मैं जनरली दो ग्रुप में डिवाइड करता हूं। कितने ग्रुप में डिवाइड करता हूं? दो ग्रुप में डिवाइड करता हूं। एक होते हैं वीक ग्रुप्स सर और एक होते हैं मेरे स्ट्रॉन्ग ग्रुप्स। ये फ्लो चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, और डॉक्टर एबीसी ट्रिक से आप पढ़ोगे मजा आ जाएगा। सर एक होते हैं वीक ग्रुप, एक होते हैं स्ट्रॉन्ग ग्रुप। वीक ग्रुप कौन से होते हैं? ऐसा कोई भी ग्रुप जिसपे अगर हम डाइल्यूट HCl, ठीक है, या डाइल्यूट H2SO4 पास करेंगे और वो गैस इवॉल्व करेगा, उस गैस की पहचान हम करेंगे, उस गैस की पहचान करेंगे और उस गैस से हम कौन सा एनायन प्रेजेंट है इसकी पहचान कर सकते हैं। सेम ऐसा ही sir strong group, strong group में हम कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 पास करेंगे, जो भी सैंपल दिया गया है उसमें से उस गैस का टेक्सचर कैसा है, स्मेल है या कैसी दिख रही है, इस बेसिस पे हम किसकी पहचान कर लेंगे, स्ट्रॉन्ग ग्रुप्स की पहचान कर लेंगे। तो लिखा क्या है, वीक ग्रुप्स वो होते हैं इवॉल्व करते हैं गैस। बोलो क्या इवॉल्व कर रहे हैं मेरे बच्चे, ये इवॉल्व कर रहे हैं gas on reaction with dilute HCl या H2SO4, और उस गैस के बेसिस पे हम किसकी पहचान कर लेते हैं मेरे बच्चे, कौन सा एनायन प्रेजेंट है। इसमें कौन कौन से आते हैं ध्यान देना, बोलो श, श, मतलब दो एस, सल्फाइड और SO3 minus two, by मतलब बाई कार्बोनेट, बाई कार मतलब कार्बोनेट, कार ऐसी मतलब एसीटेट, नहीं मतलब नाइट्राइट, चलाते से कुछ भी नहीं है, बाई कार ऐसे नहीं चलाते। ये इनके ऊपर जब भी आप डाइल्यूट एसिड डालते हैं तो आपकी जो गैस इवॉल्व होती है उस गैस के बेसिस पे भी हम किसकी पहचान कर सकते हैं कि कौन सा हमारे पास एसिडिक रेडिकल प्रेजेंट है। चलो सर स्ट्रॉन्ग ग्रुप जो कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 के साथ कोई गैस इवॉल्व करते हैं, इसमें कौन आते हैं सर? फालतू बात सीबीआई को नहीं पता, फालतू मतलब फ्लोराइड, बात मतलब BO3 minus three, C B I chloride bromide iodide को मतलब ऑक्सलेट, नहीं मतलब नाइट्रेट, और पता से कुछ भी नहीं है। इस तरीके से सर हमने दो ग्रुप में इसको क्लासिफाई करा। ये वो सारे इंपॉर्टेंट मैंने रेडिकल्स लिखे हुए हैं जिनके टेस्ट neet में आने की फुल प्रोबेबिलिटी है। इस टॉपिक को मिस करके मत जाना, इस टॉपिक को मिस करके बेटा गलती से भी मत जाना।
देख लिया आप लोगों ने, इसको बस एक बार आपको डिटेल में पढ़ना पड़ेगा, नहीं तो सॉल्ट एनालिसिस कराने में ना तो बेटा ऐसे तो मैं ना पाँच दस घंटे का भी वीडियो बना दूं इतना है पढ़ाने को, लेकिन उतना ज्यादा डिटेल में मैं नहीं जा रहा हूं। मैं चाह रहा हूं कि एक बार में यार आप चीजों को बहुत अच्छे से समझ लें। चलिए अब अगर मैं बात करूं, अब अगर मैं बात करूं कि हमको पता चल गया कि एसिड डालने पर, चाहे डाइल्यूट डाल रहे हो चाहे कॉन्सेंट्रेटेड डाल रहे हो, कोई ना कोई गैस इवॉल्व हो रही है। कौन सी गैस इवॉल्व हो रही है इसके बेसिस पे आप बोल रहे हो कि हम रेडिकल की पहचान कर सकते हैं। तो चलिए एसिड डाल के देखते हैं, चलिए एसिड डाल के देखते हैं। मान लीजिए मेरे पास सबसे पहले अगर सॉल्ट में है कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट, एकदम फ्लो चार्ट पूरा तैयार कर दिया। अगर मेरे पास है कार्बोनेट या बाइकार्बोनेट, बोलो क्या है, कार्बोनेट है या बाइकार्बोनेट है, और इस पे आपने एसिड डाला, बोलो क्या डाला, एसिड डाला, आपकी एक ऐसी गैस मिली जो कि कलरलेस है, ओडरलेस है, लेकिन ब्रिक एफरवेसेंस देखने मिलते हैं। कैसे देखने को मिलते हैं? ब्रिक एफरवेसेंस देखने को मिलते हैं, और जो लाइम वाटर को मिल्की कर देती है। पी ब्लॉक में हमने पढ़ा हुआ है, एक ऐसी गैस जो कि कलरलेस है, बोलो कैसी गैस है, एसिड डालने पे colourless gas, odourless gas, odourless gas, और जिसके ब्रिक एफरवेसेंस आते हैं। बोलो कैसे एफरवेसेंस आते हैं, ब्रिक एफरवेसेंस आते हैं, ब्रिक एफरवेसेंस आते हैं, और जो कि लाइम वाटर को क्या कर देती है, मिल्की कर देती है। वो गैस कौन सी होती है, CO2। अगर CO2 gas निकल रही है मेरे बच्चे तो हमारे पास या तो कार्बोनेट होगा या क्या होगा, बाइकार्बोनेट होगा। चलिए सर, मेरी जो CO2 gas होती है लाइम वाटर पे अगर मैं डालता हूं तो आपका कैल्शियम कार्बोनेट और H2O बनता है, और लाइम वाटर कैसा हो जाता है, मिल्की हो जाता है। लाइम वाटर कैसा हो जाता है, मिल्की हो जाता है। अगर एक्सेस में CO2 आपने और पास कर दी तो कैल्शियम कार्बोनेट किसमें कन्वर्ट हो जाता है, कैल्शियम बाइकार्बोनेट में, और मिल्कीनेस क्या हो जाती है, डिसअपियर हो जाती है। इस बेसिस पे गैस के इवॉल्व होने के बेसिस पे मैं कार्बोनेट और बाइकार्बोनेट की पहचान कर सकता हूं। ठीक है सर, ये मुझे क्लियर हुआ? यस सर, मुझे क्लियर हुआ। अगली कहानी है, अगली कहानी है, अगर मेरे पास नाइट्राइट या नाइट्रेट प्रेजेंट है और आपने एसिड डाल दिया, बोलो क्या डाल दिया, एसिड डाल दिया, आपकी जो गैस निकलेगी वो ब्राउन कलर की गैस होगी। कैसी गैस होगी, ब्राउन कलर की। और आप लोगों ने तो पी ब्लॉक में ग्रुप 15 पढ़ा हुआ, सब पढ़ा हुआ। जो ब्राउन कलर की गैस होती है वो कौन सी गैस होती है, NO2। NO2 का प्रेजेंस हमको बताता है, कंफर्मेटरी टेस्ट नहीं है, लेकिन हमें बताता है कि यार या तो नाइट्राइट या नाइट्रेट प्रेजेंट होंगे। चलिए, अगर क्लोराइड है, क्लोराइड आयन है, आपने एसिड डाला, आपको ग्रीनिश येलो कलर की गैस देखने को मिलेगी। बोलो कैसी गैस देखने को मिलेगी, ग्रीनिश येलो कलर की गैस देखने को मिलेगी। ये ग्रीनिश येलो कलर की गैस आपको बताती है, क्या बताती है, आपको बताती है कि आपके पास कौन प्रेजेंट है, क्लोराइड आयन प्रेजेंट है। गैस का टेक्सचर हमको बता रहा है कौन सा आयन प्रेजेंट है। चलो अगला है मेरे पास ब्रोमाइड आयन। बोलो कौन सा आयन है, ब्रोमाइड आयन है। अगर ब्रोमाइड आयन पे हमने क्या डाला, एसिड डाला, सब पे एसिड डाल रहे हैं, डाइल्यूट डाल सकते हैं कॉन्सेंट्रेटेड, मैंने बता दिया डाइल्यूट किसमें डालेंगे, कॉन्सेंट्रेटेड किसमें डालेंगे। और अगर आपकी रेड ब्राउन वेपर्स देखने को मिल रही है, बोलो कैसी, red brown, red brown vapours देखने को मिल रही है, मतलब मेरी कौन सा आयन प्रेजेंट होगा, रेड ब्राउन वेपर्स आते हैं ब्रोमीन के, मतलब मेरे पास ब्रोमाइड आयन प्रेजेंट होगा। चलो अगर आपके पास आयोडाइड रेडिकल है, बोलो कौन सा आयोडाइड रेडिकल है, आपने उस पर एसिड डाला और अगर आपकी वॉयलेट कलर की वेपर्स, देखो कौन सी वेपर्स, वॉयलेट कलर की वेपर्स, वॉयलेट कलर की वेपर्स निकली, मतलब कौन सी गैस रही होगी, आई टू गैस रही होगी, जो स्टार्च पेपर को कैसा कर देती है, ब्लू कर देती है, कंफर्मेटरी टेस्ट हो जाता है। अगर फर्दर वो जो वॉयलेट कलर की गैस थी उसको स्टार्च पेपर पे पास करा, स्टार्च पेपर अपना ब्लू कलर का हो गया, मतलब आयोडाइड आयन प्रेजेंट रहा होगा। चलो अगला सर, सर अगर सल्फाइड आयन प्रेजेंट है और रॉटन स्मेल वाली गैस आ रही है, एकदम सड़ी हुई, सड़ी जैसी, अ, मतलब बदबू आ रही है, मतलब एच टू एस गैस निकली होगी। अगर एच टू एस गैस निकल रही है मेरे बच्चे, मतलब सल्फाइड आयन प्रेजेंट रहा होगा। एंड अगर S O three minus two present है तो याद रखना suffocating gas with burning smell of sulphur, याद रखना ऐसी गैस निकली जो कि सफोकेटिंग है और उसमें स्मेल कैसी आ रही है, बर्निंग स्मेल आ रही है सल्फर की, एकदम अजीब सी तीखी सी स्मेल होती है, मतलब, और वो गैस होती है एस ओ टू, वो गैस होती है एस ओ टू, तो हम कह देते हैं आपके पास S O three minus two ion present है। एक और देख लो, अगर एसीटेट आयन है, चलो देख लो, अगर एसीटेट आयन प्रेजेंट है, एसीटेट आयन प्रेजेंट है तो आप लोगों ने विनेगर लाइक स्मेल आप लोगों ने कभी देखी होगी, विनेगर लाइक स्मेल आ रही है, विनेगर लाइक स्मेल आएगी, बोलो कैसी आएगी, विनेगर लाइक स्मेल आएगी। आप लोगों के घर में कभी भी अगर, अ, चाइनीज फूड बनता है तो आप लोगों को पता है विनेगर की स्मेल कैसी होती है। अगर विनेगर लाइक स्मेल आई मेरे बच्चे, मतलब एसीटेट आयन प्रेजेंट रहा होगा। तो गैस के इवोल्यूशन के बेसिस पे कि कौन सी गैस निकल रही है, कौन सी गैस इवॉल्व हो रही है, इसके बेसिस पे हम पता भी कर सकते हैं कि कौन सा आयन प्रेजेंट है। लेकिन these are not confirmatory test, ये हमारे कंफर्मेटरी टेस्ट नहीं होते हैं। प्लीज इतना नोट डाउन करो। और ये सारे नोट्स हमारे संकल्प भारत के ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल पे मिल जाएंगे, इसको तो करके ही जाना। मैं साफ बात बोल रहा हूं, चार से आठ नंबर आपके पक्के हैं, चार से आठ नंबर आपके पक्के हैं, इसको कभी मत भूलना। बहुत कम समय में ये टॉपिक करवा दूंगा और मुझे thank you कहना कमेंट बॉक्स में कि यार सर आया था इसमें से। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं सर। अब अगर मुझे कंफर्मेटरी टेस्ट करने हैं, बोलो क्या करना है, कंफर्मेटरी टेस्ट करना है। मैं अलग-अलग अब एसिडिक रेडिकल ले रहा हूं और उनके कंफर्मेटरी टेस्ट लगाते जा रहा हूं, और ये सारे इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट है, उनको मैंने पकड़ा क्योंकि आखिरी समय चल रहा है, मैं ज्यादा समय वेस्ट बच्चों का नहीं करना चाहता हूं। अगर मेरे पास सल्फाइड आयन है और मैंने इस पे डाल दिया बेटा सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड, बोलो क्या डाल दिया, सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड डाल दिया। याद रखना सल्फाइड आयन के लिए टेस्ट होता है जिसे हम कहते हैं सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड टेस्ट। बोलो क्या बोलते हैं, sodium nitroprusside test. Sodium nitroprusside क्या होता है, ये होता है sir N A four F E C N five N O. अगर मैंने ये डाला N A four F E C N five N O और सर ये डालने पे मेरे पास N A four F E C N whole five N S का पर्पल प्रेसिपिटेट आया। बोलो कैसा प्रेसिपिटेट आया? पर्पल प्रेसिपिटेट आया। मतलब मैं कह दूंगा मेरे पास कौन प्रेजेंट है? सल्फाइड आयन प्रेजेंट है। वेरी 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 इंपॉर्टेंट पहला टेस्ट। दूसरा सर, अगर मैंने इस पे AgNO3 डाला और अगर मेरे पास Ag2S का ब्लैक प्रेसिपिटेट आया, मुझे कंफर्मेशन मिलता है मेरे पास सल्फाइड आयन प्रेजेंट है। बोलो कौन प्रेजेंट है? सल्फाइड आयन प्रेजेंट है। चलिए अगला, सल्फाइड आयन की पहचान के लिए लेड एसिटेट। अगर आपने लेड एसिटेट डाला और PbS का ब्लैक, इसमें भी ब्लैक प्रेसिपिटेट मिल रहा है, मतलब आप कह देंगे कंफर्मेशन मिल गया आपको सल्फाइड आयन प्रेजेंट है। और सर लास्ट कैडमियम नाइट्रेट डाला और CdS का ब्लैक प्रेसिपिटेट मिला, ये भी हमको प्रूफ करता है सर कि सल्फाइड आयन प्रेजेंट है। कौन सा आयन प्रेजेंट है? सल्फाइड आयन प्रेजेंट है। These are four test. सबसे पहले क्या डाला आपने? सोडियम नाइट्रोप्रोसाइड, आपको वॉयलेट प्रेसिपिटेट पर्पल प्रेसिपिटेट देखने मिला। AgNO3 के साथ आपको Ag2S का ब्लैक, लेड नाइट्रेट के साथ PbS का ब्लैक और कैडमियम नाइट्रेट के साथ आपको CdS का ब्लैक प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है, ब्लैक प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है। बोलो क्लियर हुआ सभी बच्चों को? I think सभी को क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट बात करता हूं, नेक्स्ट बात करता हूं। मेरे पास है नाइट्रेट का टेस्ट, NO2 night sorry nitrite का टेस्ट। इसके लिए सबसे पहले AgNO3 डालो और अगर आपको AgNO2 का व्हाइट प्रेसिपिटेट देखने मिले, जो कि इनसॉल्युबल अकेला नाइट्रेट है जो कि इनसॉल्युबल होता है, तो आप समझ जाना आपके पास NO2 माइनस आयन रहा होगा। दूसरा सर, कई बार क्वेश्चन पूछा गया ब्राउन रिंग टेस्ट। ये जो ब्राउन रिंग टेस्ट होता है बेटा, ये नाइट्राइट के लिए भी होता है और नाइट्रेट के लिए भी होता है। ये क्वेश्चन भी आ चुका है, ये नाइट्राइट के लिए भी होता है और नाइट्रेट के लिए भी होता है। आपको क्या करना है, मान लीजिए if I am having a test tube, इसमें मेरे पास कोई सैंपल रखा हुआ है, मुझे सबसे पहले इसमें डालना है बेटा क्या, H two, F E S O four डालना है। बोलो क्या डालना है? F E S O four डालना है। F E S O four जिसमें iron plus two oxidation state में होता है, और वॉल के सहारे मुझे H two S O four डालना है। अब जब जहां लिक्विड मिलते हैं ना, मुझे अगर वहां पे ब्राउन कलर की रिंग देखने को मिली, बोलो क्या देखने को मिली? ब्राउन कलर की अगर मुझे रिंग देखने को मिलती है, ब्राउन कलर की रिंग देखने को मिलती है, तो हम कह सकते हैं कि मेरे पास NO2 माइनस क्या रहा होगा, प्रेजेंट रहा होगा। अब ये जो ब्राउन रिंग बनती है, ये ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स के फॉर्मेशन की वजह से होती है, जिसका फॉर्मूला क्या होता है, F E H two whole five N O S O four, जिसमें आयरन बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में होता है। आप बोलेंगे हमने तो आयरन को प्लस टू भेजा था, प्लस वन कैसे आ गया? अरे बेटा होता क्या है, अपन NO अपना एक इलेक्ट्रॉन इसको ट्रांसफर कर देता है, जिसे कहता है चार्ज ट्रांसफर ट्रांजिशन। इसीलिए कहा जाता है ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स में जो आयरन होता है वो प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट में पाया जाता है। Very important, plus one oxidation state में पाया जाता है। वेरी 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 इंपॉर्टेंट। बोलो क्लियर है? सारे बच्चों को क्लियर होगा। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट बात करते हैं chloride ion. Oh my god, अभी क्लोराइड के लिए अपन ने अगर एसिड डाला था, आपने जैसे ही एसिड डाला था क्लोराइड आयन पे, आपको ग्रीनिश येलो कलर की गैस मिल रही थी, क्लोरीन गैस। पहला तो ये टेस्ट था सर। चलो तो आपने जब इस पे कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 डालते थे, क्योंकि ये स्ट्रॉन्ग ग्रुप का मेंबर था, ठीक है, हमने किसमें देखा था, एसिडिक रेडिकल में देखा था, तो सर ग्रीनिश येलो कलर की गैस मिली। अब इस ग्रीनिश येलो कलर की गैस पे मैंने एक ग्लास रॉड ली, डिप्ड करी NH3 में, बोलो किसमें डिप्ड करी, NH3 solution में, ठीक है। और जैसे ही, अ, इसको मैंने डिप करा और यहाँ पे गैस के पास ले गया, मुझे NH4Cl के डेंस व्हाइट फ्यूम्स देखने को मिलेंगे, NH4Cl के डेंस व्हाइट फ्यूम्स देखने को मिलेंगे। ये कंफर्मेशन हो जाता है। सबसे पहले अगर आप एसिड डालते हैं आपको ग्रीनिश येलो कलर की गैस मिलती है, उस पर आप क्या डालेंगे मेरे बच्चे, ग्लास रॉड लेंगे, dipped in ammonia, dipped in ammonia, इसको पास में ले जाएंगे। जैसे ही पास में ले जाएंगे ना, अगर NH4Cl के आपको व्हाइट डेंस फ्यूम्स मिल रहे हैं, मतलब क्लोराइड आयन कंफर्म है। दूसरा sir chromyl chloride test, very important. जैसे sodium nitroprusside test sulphide ion के लिए इंपॉर्टेंट था ना, इसके लिए क्रोमिल क्लोराइड टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। What is chromyl chloride test? बेटा अगर आपने के पास क्लोराइड आयन है, है हमको पता करना है कि है या नहीं है, इसके ऊपर हमको K2Cr2O7 और साथ में H2SO4 पास करना पड़ता है। K2Cr2O7 और H2SO4 पास करते हैं, हमें मिलता है CrO2Cl2, जिसे कहते हैं क्रोमिल क्लोराइड। बोलो क्या कहता है, क्रोमिल क्लोराइड। इसका रेड ब्राउन प्रेसिपिटेट अगर मुझे मिला, बोलो क्या मिला, रेड ब्राउन प्रेसिपिटेट अगर मुझे मिला, मतलब मेरा कंफर्मेशन हो जाएगा क्लोराइड आयन प्रेजेंट है। चलिए फर्दर और कंफर्मेशन हमको करना है, NaOH डाल दो, मुझे Na2CrO4, हमने डी ब्लॉक में पढ़ा हुआ है, Na2CrO4 yellow colour होता है, बोलो कैसा होता है, येलो कलर का सॉल्यूशन बनता है इसका, हमें फर्दर येलो कलर का सॉल्यूशन मिलेगा, क्लोराइड आयन कंफर्म। फर्दर मैंने इस पे अगर AgNO3 डाल दिया तो मुझे Ag2CrO4 का ब्लैक कलर का या ओ सॉरी ब्रिक रेड कलर का प्रेसिपिटेट मिलेगा, मतलब मुझे फर्दर पता चल गया क्लोराइड आयन कंफर्म है। ये टेस्ट होता है क्लोराइड आयन का, बहुत इंपॉर्टेंट। और AgNO3 जब हम डालते हैं ना क्लोराइड आयन पे, पहले मुझे AgCl का व्हाइट प्रेसिपिटेट मिलेगा जो कि सॉल्यूबल होगा NH3 में, यहाँ NH3 ले लेना डाइल्यूट, सॉल्यूबल होगा किसमें, NH3 में। और अगर NH3 में सॉल्यूबल है तो हमने कह दिया कि मेरे पास कौन प्रेजेंट है, मेरे पास क्लोराइड आयन प्रेजेंट है। सबसे पहला टेस्ट ग्रीनिश येलो गैस निकलना, दूसरा क्रोमिल क्लोराइड टेस्ट बहुत इंपॉर्टेंट, क्रोमिल क्लोराइड का रेड ब्राउन वेपर्स बनना, कंफर्मेशन के लिए NaOH डाल दो, Na2CrO4 का येलो सॉल्यूशन और उसमें AgNO3 डाल दो। अगर मेरे पास AgCrO4 का ब्रिक रेड प्रेसिपिटेट आ रहा है, क्लोराइड आयन कंफर्म। AgNO3 डाला, अगर AgCl का व्हाइट प्रेसिपिटेट आया, सॉल्यूबल है अमोनिया में, मतलब क्लोराइड आयन भी कंफर्म है। चलिए सर अगली बात करते हैं सर, मेरे पास टेस्ट ऑफ ब्रोमाइड आयन। चलिए सबसे पहला गैस के एवोल्यूशन के बेसिस पे कर लें। चलो अगर गैस के एवोल्यूशन के बेसिस पे आपने टेस्ट करा, बोलो किसके बेसिस पे करा, गैस के एवोल्यूशन के बेसिस पे आपने करा, ठीक है। अगर गैस के एवोल्यूशन के बेसिस पे आपने इसका टेस्ट करा, कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 डाला, रेड ब्राउन वेपर्स मिले, ठीक है, किसके, ब्रोमीन गैस के। चलो हमें पता चल गया कि ब्रोमाइड आयन हो सकता है। और अगर मुझे कंफर्म करना AgNO3, उसमें भी डाला था AgNO3, वहां पे क्या आ रहा था, व्हाइट प्रेसिपिटेट, यहां पे आएगा आपका क्या, येलो प्रेसिपिटेट, जो कि सॉल्यूबल होगा कॉन्सेंट्रेटेड NH3 में। बोलो किसमें सॉल्यूबल होगा, कॉन्सेंट्रेटेड NH3 में सॉल्यूबल होगा। एंड सर अगर इस पे लेड, लेड एसिटेट डालते हैं, मुझे मिलता है PbBr2 का व्हाइट प्रेसिपिटेट, जो कि सॉल्यूबल होता है किसमें, हॉट वाटर में। बेटा बस इतना पढ़ लो, ये फ्लो चार्ट पढ़ लो, बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए।
क्लियर है? ये ब्रोमाइड आयन के मैंने तीन टेस्ट देखे। देख, आप देखो ना यार कितने प्यार से सिंपलेस्ट तरीके से, नहीं तो चीजें बहुत कॉम्प्लिकेटेड दी हुई हैं यार। चलो सर, अब अगर सर एक और टेस्ट मुझे यहाँ देखने को मिलता है, लेयर टेस्ट। लेयर टेस्ट होता है बेटा ब्रोमाइड के लिए और आयोडाइड के लिए। लेयर टेस्ट में होता क्या है, आपने अगर ब्रोमाइड या आयोडाइड आयन है, ठीक है, और आपने उस पर क्लोरीन वाटर डाला, बोलो क्या डाला, क्लोरीन वाटर डाला, साथ में क्लोरोफॉर्म आप ले सकते हैं, सी एस टू ले सकते हैं या सी सी एल फोर ले सकते हैं। मैं लिख के इसलिए लेके आ गया हूं बेटा ताकि ना आसानी से हो जाए, नहीं तो और वक्त लगता। अब अगर इसके साथ मुझे लेयर मिली किस कलर की, रेड ब्राउन कलर की लेयर मिली या ब्राउन कलर की लेयर मिली, मतलब ब्रोमाइड आयन प्रेजेंट, और अगर वॉयलेट कलर की लेयर मिली मतलब आयोडाइड आयन प्रेजेंट है। तो आज के बाद आपसे पूछ सकता है लेयर टेस्ट किसके लिए यूज करते हैं, तो आपको याद होना चाहिए लेयर टेस्ट यूज करते हैं किसके लिए, ब्रोमाइड आयन के लिए। बोलो किसके लिए बेटा, ब्रोमाइड आयन के लिए आप यूज कर सकते हैं या आयोडाइड आयन के लिए आप यूज कर सकते हैं, या आयोडाइड आयन के लिए आप यूज कर सकते हैं। क्लियर है सारे बच्चों को? क्लियर है सारे बच्चों को? आई होप सारे बच्चों को क्लियर होगा। चलिए आगे बढ़ता हूं और बात करता हूं किसके बारे में, आयोडाइड आयन के बारे में। अब भी मैंने बोला था एसिड डालोगे गैस निकलेगा, रटना चाहिए यार, एसिड डालोगे गैस निकलेगा। अगर आपने कॉन्सेंट्रेटेड H two S O four डाला, आयोडीन निकली गैस। आयोडीन कैसी वेपर्स होता है, वॉयलेट कलर के एकदम वेपर्स आपको देखने को मिलेंगे, जो कि सर स्टार्च पेपर को कैसा कर देते हैं, ब्लू कर देते हैं। ये कंफर्मेटरी टेस्ट मिल गया मुझे कि आयोडाइड आयन प्रेजेंट है। चलो अब अगर इस पे आपने A G N O three डाला, सब पे A G N O three डाल रहे हो, A G C L, A G B R और यहाँ ए जी आई के आपको डार्क येलो कलर के प्रेसिपिटेट मिलेंगे, जो कि इनसॉल्युबल होते हैं अमोनिया में। एक सॉल्युबल था डाइल्यूट NH3 में, एक था कॉन्सेंट्रेटेड NH3 में, और यहाँ पे इंपॉर्टेंट बात, these are insoluble in NH3, insoluble होते हैं NH3 में। बोलो क्लियर है ना? एंड सर वहां पे हमने लेड एसिटेट डाला था, PbBr2 का देखो आपको व्हाइट प्रेसिपिटेट मिला था, देखो यहाँ पे आपको PbI2 का येलो प्रेसिपिटेट देखने को मिलेगा। बोलो कैसा प्रेसिपिटेट देखने को मिलेगा? आपको येलो प्रेसिपिटेट देखने को मिल जाएगा। बोलो कैसा प्रेसिपिटेट देखने को मिल जाएगा? येलो प्रेसिपिटेट देखने को मिल जाएगा। आयोडाइड आयन कंफर्म। बेटा ये मोस्ट इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट सारे आयन आप लोगों को क्या पता आज इट इज इसमें से पूछ ले। चलिए अगला है, अगला है टेस्ट फॉर कैटायन। इसके लिए हम दो टाइप के टेस्ट करते हैं, एक होता है ड्राई टेस्ट और एक होता है सर कौन सा, वेट टेस्ट। ड्राई टेस्ट में कौन कौन आते हैं? एनायन खत्म कर दिए, आप सोचो 20 मिनट में मैंने एनायन खत्म कर दिए जो जो इंपॉर्टेंट थे आप लोगों के। अब सर अगर मैं ड्राई टेस्ट के बारे में बात कर रहा हूं, सबसे पहला टेस्ट मैं यूज करूंगा सर जो कि मेरा होगा सर फ्लेम कलरेशन टेस्ट। बोलो कौन सा होगा? फ्लेम कलरेशन टेस्ट मैं यूज कर रहा हूं। चलिए ये जनरली ग्रुप 1 और ग्रुप 2 पीरियोडिक टेबल में जो भी ग्रुप 1 और ग्रुप 2 के कैटायन होते हैं उनके लिए यूज किया जाता है फ्लेम कलरेशन, और कई बार कॉपर भी देता है, समटाइम्स कॉपर भी दे देता है, समटाइम्स कॉपर भी आपका फ्लेम कलरेशन दे देता है। चलो ठीक है, चलिए अब कौन सी फ्लेम हमको देखने को मिलेगी? अगर लिथियम है तो बोलो लिकरी करके याद करो, इसमें हमको क्रिम्सन रेड कलर आता है, लिकरी। न ये दिवाली में, दिवाली में हम नए कपड़े पहनते हैं ना, तो न ये करके याद रखना, येलो कलर की अपने को क्या देखने को मिलेगी, फ्लेम।
पोटेशियम है, के वी करके याद रखना, K V violet colour, K V school होता है ना, वॉयलेट कलर की फ्लेम। फिर बोलो रुबिडियम का आर पकड़ लेना, आर पकड़ लेना, रेड वॉयलेट कलर की फ्लेम। और सीजियम, सीजियम समुंदर, सी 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 समुंदर ब्लू होता है ना, आज ब्लू है पानी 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 पानी, और दिन भी सानी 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 सानी। तो मेरे बच्चे ये ब्लू कलर का अपने को देखने को मिल जाएगा। चलो बेरिलियम और मैग्नीशियम की आयोनाइजेशन एनर्जी बहुत ज्यादा हाई होती है, जनरली फ्लेम कलरेशन नहीं देते हैं। लेकिन calcium brick red colour, brick मतलब ईंट, ईंट का कलर देखा ना, ईंट जो होती है ब्रिक, तो इसको ऐसे याद रखना, कैल्शियम की ब्रिक, कैल्शियम की ब्रिक, किसकी ब्रिक? कैल्शियम की ब्रिक। चलो strontium SRCR, SRCR crimson red. और बेरियम में ए पकड़ लेना, ए पकड़ लेना, A for apple green, A for apple, हम बचपन से बोलते आए ना, A for apple, B for बड़ा एप्पल, सी फॉर छोटा apple, D for dirty apple, तो A for apple green colour अपने को देखने को मिलेगा। बोलो कैसा देखने को मिलेगा? एप्पल ग्रीन कलर अपने को देखने को मिलेगा। ये कुछ अपने ड्राई टेस्ट हो सकते हैं। यहीं पे एक ड्राई टेस्ट मैं और लिखा दे रहा हूं, अगर आप लोगों ने पढ़ा होगा बोरेक्स बीड टेस्ट, ध्यान देना, अगर आपने बोरेक्स बीड टेस्ट पढ़ा होगा पी ब्लॉक में तो वो भी अपना ड्राई टेस्ट में ही आता है। बोरेक्स बीड टेस्ट क्या होता है? जनरली ये ट्रांजिशनल एलिमेंट के लिए यूज करते हैं, ट्रांजिशनल एलिमेंट के लिए यूज करते हैं, ट्रांजिशनल एलिमेंट के लिए यूज किया जाता है। अब लॉजिक सुनना, अगर मैं ट्रांजिशनल एलिमेंट के लिए brick red, sorry borax bead test use करूं, बोरेक्स होता क्या है? Na two B four O seven dot ten H two, ये होता है मेरा बोरेक्स। बोलो क्या होता है? ये मेरा बोरेक्स होता है। अगर मैंने बोरेक्स को गर्म करा तो 10 वाटर के मॉलिक्यूल निकल गए और मुझे मिलता है N A two B four O seven. क्या देखने को मिलता है? N A two B four O seven देखने को मिलता है। अगर मैंने इसे फर्दर गर्म करा तो मुझे N A B O two sodium metaborate और B two O three boric anhydride देखने को मिलता है। ये मुझे मिल गया सोडियम मेटाबोरेट, सोडियम मेटाबोरेट देखने को मिलता है। इस बहुत सारे ट्रांजिशनल मेटल, बहुत सारे ट्रांजिशनल मेटल एक बीड बनाते हैं अलग-अलग कैरेक्टरिस्टिक कलर की मेटाबोरेट के साथ, इसीलिए इसे हम नाम देते हैं बोरेक्स बीड टेस्ट। बोलो क्या नाम देते हैं? बोरेक्स बीड टेस्ट नाम देते हैं। तो मैं लिख सकता हूं ट्रांजिशनल मेटल जो होते हैं, ट्रांजिशनल, ट्रांजिशनल मेटल जो होते हैं एक बीड का फॉर्मेशन करते हैं, बीड का फॉर्मेशन करते हैं, और उसके कलर के बेसिस पे, उसके कलर के बेसिस पे हम पता कर सकते हैं कौन सी ट्रांजिशनल मेटल प्रेजेंट है। उसकी ट्रिक दे रहा हूं आप लोगों को, बहुत इंपॉर्टेंट। बोलो कुको, कुको, कॉपर और कोबाल्ट की मुझे ब्लू कलर की बीड देखने मिलती है, तो याद करना कुको ब्लू, कुको ब्लू। फिर बोलना निकिल, निब्रो, निब्रो, निग्रो होते हैं ना, वैसे निब्रो, ये नी, निकिल ब्राउन कलर की बीड देता है। फिर बोलना फेग्रीन, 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 आयरन ग्रीन कलर की बीड देता है। कुको ब्लू, निब्रो और आयरन ग्रीन कलर की, ये बहुत इंपॉर्टेंट है बोरेक्स बीड टेस्ट में। ये सारे ड्राई टेस्ट होते हैं। बोलो कैसे टेस्ट होते हैं? ड्राई टेस्ट होते हैं। क्लियर है बेटा? प्लीज नोट डाउन कर लो इसे।
क्लियर है बेटा? प्लीज नोट डाउन कर लो इसे, ठीक है। सारा नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे अपडेटेड मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल पे अपडेटेड मिल जाएगा, सारा नोट्स आपको टेलीग्राम चैनल पे अपडेटेड मिल जाएगा। चलिए बात करता हूं अगली, अगली बात करता हूं वेट टेस्ट की, जिसमें हम छह ग्रुप में वन से लेके सिक्स और एक जीरो ग्रुप भी होता है अपना, इनको ऐसे छह ग्रुप में डिवाइड करते हैं। सबसे पहला ग्रुप वन में हमको किस किस के बारे में पढ़ना है, हमें पढ़ना है पीबी प्लस टू के बारे में। बहुत इंपॉर्टेंट है ग्रुप वन कैटायन का, जिसमें पीबी प्लस टू हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है और इसका ग्रुप रिएजेंट होता है डाइल्यूट एचसीएल। बोलो कौन होता है? Dilute HCl। क्वेश्चन पूछा जा सकता है। चलिए अगर पीबी प्लस टू पे इसका ग्रुप रिएजेंट आपने डाला, ग्रुप रिएजेंट डाला डाइल्यूट एचसीएल, और अगर आपका ऑब्वियसली पता पीबीसीएल के साथ रिएक्शन करके पीबीसीएल टू का व्हाइट प्रेसिपिटेट आएगा जो सॉल्यूबल होगा हॉट वाटर में। चलो ठीक है सर। सर अगर केआई के साथ रिएक्शन करी तो मुझे PbI2 का, अभी हमने देखा था PbI2 का येलो प्रेसिपिटेट आता है जो कि सॉल्यूबल होगा बॉइलिंग वाटर में, खौलते हुए पानी में सॉल्यूबल होगा। सॉल्यूबल होगा किसमें? बॉइलिंग वाटर में। और अगर मैंने Pb पे K2CrO4 डाला तो मुझे PbCrO4 का येलो प्रेसिपिटेट देखने को मिलेगा। बोलो कैसा प्रेसिपिटेट देखने को मिलेगा? येलो प्रेसिपिटेट देखने को मिलेगा। एंड सर अगर Pb प्लस टू को NaOH में डाल रहे हैं तो मुझे लेड हाइड्रोक्साइड का व्हाइट प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है। बोलो कैसा प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है? व्हाइट प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है। लॉजिक सुनना, अगर आप लोगों को पता हो लेड जो होता है ना बेटा, लेड का अगर मैं बात करूं, किसकी बात करूं, लेड की अगर मैं बात करूं, ठीक है, तो ये मुझे एसिड के साथ, सॉरी एसिड के साथ रिएक्शन करके PbCl2 का व्हाइट प्रेसिपिटेट, बेस के साथ रिएक्शन करके PbOH whole twice का व्हाइट प्रेसिपिटेट, Ki के साथ रिएक्शन करके PbI2 का येलो प्रेसिपिटेट जो कि सॉल्युबल है बॉइलिंग वाटर में, और K2CrO4 के साथ रिएक्शन करके PbCrO4 का येलो प्रेसिपिटेट देता है। क्या बढ़िया फ्लो चार्ट के फॉर्म में आपके सामने कहानी लाके रख रहा हूं, एकदम आपको कहानी को बहुत सिंपलेस्ट तरीके से पढ़ना और समझना है। चलिए अगर इतना क्लियर है तो आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं, बात करते हैं ग्रुप टू में। ठीक है, अगर मैं ग्रुप टू में बात करूं तो मेरे को इसमें टू ए होता है और टू बी होता है, जिसमें S N plus two, S N plus four, A S plus three, A S plus three, ये भी हमारे इसमें दिया गया है। ठीक है, ये सब हमारे इसमें दिया गया है, लेकिन इंपॉर्टेंट है हमारे लिए कॉपर प्लस टू, तो हम सिर्फ कॉपर प्लस टू को देखने जा रहे हैं। चलिए कॉपर प्लस टू को देखना। अब अगर मैं बात करूं ग्रुप टू का जो ग्रुप रिएजेंट है वो है H two S plus dilute H C L. बोलो कौन है? H two S plus dilute H C L, ये हमारा ग्रुप रिएजेंट है। अगर मैंने Cu plus two पे H टू एस और डाइल्यूट एच सी एल डाला, बोलो क्या डाल दिया? H टू एस और डाइल्यूट एच सी एल डाल दिया, मुझे सी यू एस का कॉपर सल्फाइड का ब्लैक प्रेसिपिटेट देखने को मिलेगा। ये पूछा जा सकता है, ब्लैक प्रेसिपिटेट देखने को मिलेगा। इसके अलावा सर इस पे अगर आपने पोटेशियम फेरोसाइनाइड डाला, बोलो क्या डाला? पोटेशियम फेरोसाइनाइड डाला, K four F E C N six डाल दिया। देखो यहां चार के प्लस है, दो के प्लस गए, सी यू प्लस आया, सी यू प्लस टू आया, तो आप देखेंगे के टू सी यू, ठीक है, F E C N six, इसे हम कहते हैं पोटेशियम फेरोसाइनाइड, ठीक है, इसका मुझे चॉकलेट ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट मिलता है। बोलो कैसा प्रेसिपिटेट मिलता है? चॉकलेट ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है। अगर इस पे अल्कली डाला NaOH तो CuOH whole twice का ब्लू प्रेसिपिटेट। एंड सर अगर Ki डाला, जैसे वहां पे भी Ki डाला था, PbI2 का येलो प्रेसिपिटेट आया था, पहले यहाँ CuI2 आया, CuI2 further dissociate हो जाता है बेटा, अनस्टेबल होता है क्योंकि कॉपर प्लस टू स्टेट में होगा तो कॉपर प्लस वन स्टेट में और प्लस वन स्टेट में चला जाएगा, ठीक है, और सॉरी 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 गलत बोल दिया मैंने। अगर CuI2 है ये अनस्टेबल होता है, Cu2I2 में कन्वर्ट हो जाता है और I2 में कन्वर्ट हो जाता है मेरे बच्चे, और Cu2I2 का आपको व्हाइट प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है। वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, वेरी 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 इंपॉर्टेंट बेटा, जल्दी आ जाइए। क्लियर है सारे बच्चों को? क्लियर है सारे बच्चों को? चलिए अगर इतना क्लियर है तो अब बात करते हैं ग्रुप थ्री के बारे में। ग्रुप थ्री को याद करने का तरीका है मेरे पास, अरे फेल कर। अरे मतलब एल्यूमिनियम, डॉक्टर एबीसी ट्रिक है यार, बहुत ज्यादा यूज होंगी। और आपको पता है कौन कहता है chemistry याद नहीं होती, एक बार Anurag Sir से पढ़ के तो देखो बेटा, डॉक्टर खुद बना हूं ना, मुझे पता है चीजों को कैसे याद करना है। डॉक्टर बनते टाइम इतनी मेडिसिन, इतना सब कुछ याद करा हुआ है ना, सब कुछ याद कराना आता है, ठीक है। और मुझे सेलेक्टेबल पता है कि कहां से बच्चों को क्या देना है। इतना सारे के बाद मैंने इतना निकाला है आप लोगों के लिए ताकि आप पढ़ के जा सको। अब सर इसमें अरे मतलब है एल्यूमिनियम प्लस थ्री, फेल मतलब है एफ प्लस थ्री और कर मतलब है सी आर प्लस थ्री। ये तीन मेरे पास दिए गए, ये तीन मेरे पास दिए गए। अब अगर मुझे इसका ग्रुप रिएजेंट बात करें तो ग्रुप रिएजेंट होता है NH4OH और NH4Cl। NH4Cl solid state में पाया जाता है, रिएक्शन करेगा NH4OH। चलो Al प्लस थ्री के साथ अगर ग्रुप रिएजेंट ने रिएक्शन करा, एल्यूमिनियम हाइड्रोक्साइड के व्हाइट प्रेसिपिटेट मिले जो कि do not dissolve in excess of NH3, जो कि एक्सेस ऑफ NH3 में डिसॉल्व नहीं होते। चलो अगला, अगर NaOH इस पे डालते हैं तो NaAlOH whole four हमको एल्यूमिना मिल जाता है। चलो सर अगला Fe प्लस थ्री के बारे में बात करें। Fe प्लस थ्री पे अगर ग्रुप रिएजेंट मैंने NH4OH डाला, मुझे FeOH whole thrice का रेड ब्राउन प्रेसिपिटेट मिला जो कि do not dissolve in excess of NH3, वो भी डिसॉल्व नहीं होता एक्सेस ऑफ NH3 में। लेकिन सर अगर मैंने इस पे देखो आयरन प्लस थ्री है, K four F E C N six डाला, पोटेशियम फेरोसाइनाइड डाला, बोलो क्या डाला, पोटेशियम फेरोसाइनाइड डाला, तो सर मुझे देखना ये एक आयरन प्लस थ्री वाला बाहर गया, ठीक है, एक पोटेशियम बाहर लगा हुआ है क्योंकि हमको चार वैलेंसी को बैलेंस करना था, अंदर वाला आयरन प्लस टू है, F E K F E C N six मिला जिसे प्रशियन ब्लू कहते हैं, और ये ब्लू कलर का होता है। बोलो किस कलर का होता है, ब्लू कलर का होता है। चलिए ठीक है सर, अगर ये बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर इस पे पोटेशियम फेरीसाइनाइड डाला, देखो K three F E C N six potassium ferricyanide होता है, और अगर पोटेशियम फेरीसाइनाइड डाला मेरे बच्चे तो बहुत इंपॉर्टेंट बात यह है कि सर मुझे क्या मिल जाएगा, F E three F E C N six देखने को मिल जाएगा। बोलो क्या देखने को मिल जाएगा, F E three F E C N six देखने को मिल जाएगा। बहुत इंपॉर्टेंट, जल्दी आ जाइए। इसका प्रेसिपिटेट कैसा होता है, ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट अपने को देखने को मिलता है।
ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है। पोटेशियम फेरी साइनाइड डाला तो मुझे ब्राउन कलर का प्रेसिपिटेट देखने को मिलेगा। And the last chromium plus three, group reagent डालोगे क्रोमियम हाइड्रोक्साइड का ग्रीन प्रेसिपिटेट, NaOH डालोगे क्रोमियम हाइड्रोक्साइड का ग्रीन प्रेसिपिटेट, लेकिन ये ग्रीन प्रेसिपिटेट एक्सेस ऑफ NaOH में Na2CrO4 का येलो प्रेसिपिटेट बेटा, और अगर इस पे AgNO3 डाला तो Ag2CrO4 का ब्रिक रेड प्रेसिपिटेट देता है। ये कंफर्मेटरी टेस्ट होता है Cr plus three का। किसका कंफर्मेटरी टेस्ट होता है? Cr plus three का कंफर्मेटरी टेस्ट मुझे देखने को मिलता है। बोलो क्या देखने को मिलता है? कंफर्मेटरी टेस्ट देखने को मिलता है। ये फ्लो चार्ट याद कर लेना, एक क्वेश्चन यहां से तय है, एक क्वेश्चन यहां से तय है, बहुत इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट है ये। फ्लो चार्ट बस याद कर लेना, ये बहुत इंपॉर्टेंट फ्लो चार्ट है। चलिए नेक्स्ट ग्रुप फोर के बारे में बात करते हैं। ग्रुप फोर में कौन कौन आता है? ग्रुप फोर में आता है निकल प्लस टू इंपॉर्टेंट है, जेड प्लस टू इंपॉर्टेंट है, और भी आते हैं लेकिन ये दोनों इंपॉर्टेंट है। ग्रुप रिएजेंट क्या होता है? H2S in presence of basic medium, basic medium. चलो अगर निकल प्लस टू है बेटा, निकल प्लस टू पे H2S in basic medium में हम डालेंगे तो मुझे NIS का ब्लैक प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है। ये आपको याद करना पड़ेगा, NIS का कैसा प्रेसिपिटेट होता है? ब्लैक प्रेसिपिटेट होता है। एंड द वेरी इंपॉर्टेंट, अगर आपने कोऑर्डिनेशन chemistry पढ़ी हुई है तो आप DMG डाल दो, डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सल डाल दो। जब डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सल डालेंगे, ग्लाईमिथाइल ग्लाइऑक्सल डालेंगे तो आप देखेंगे Ni DMG whole twice का रोजी रेड प्रेसिपिटेट आता है, रोजी रेड, रोजी रेड प्रेसिपिटेट आता है। और उस कंपाउंड का स्ट्रक्चर कई बार पूछा गया है। देखो स्ट्रक्चर क्या होता है, ये डाईमिथाइल होता है, डाईमिथाइल ग्लाइऑक्सल होता है। देखना C H three C C C H three double bond N O negative, ठीक है, इसने लोन पेयर लिगेंड है तो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इसको दिया, इसने इसको दिया मेरे बच्चे, और आप देख सकते हैं इधर से भी डोनेशन हुआ, लेकिन सर यहाँ ओ निगेटिव और ये एच है, आप देखेंगे यहाँ हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन गई, हाइड्रोजन बॉन्डिंग बन गई। ये कंपाउंड स्टेबल होता है due to hydrogen bonding, due to hydrogen bonding, due to hydrogen bonding ये कंपाउंड अपना कैसा देखने को मिल जाता है? स्टेबल देखने को मिल जाता है। डीएमजी का स्ट्रक्चर भी मैंने आपके सामने बना के रख दिया है, डीएमजी का स्ट्रक्चर भी मैंने आपके सामने बना के रख दिया है। चलो सर, वहीं अगर मैंने इस पे Zn plus two डाला, आपका ग्रुप रिएजेंट है H2S in presence of basic medium, आपको ZnS का व्हाइट प्रेसिपिटेट मिलेगा जो कि सॉल्युबल होगा डाइल्यूट HCl में और क्या बना देगा? ZnCl2 बना देगा। नेक्स्ट NaOH डालेंगे, ZnOH होल ट्वाइस मिलेगा। फर्दर NaOH एक्सेस में डाला मैंने, लाइक क्रोमियम में डाला था, तो मुझे Na2ZnO2 देखने को मिल जाएगा। ये आपका हो गया ग्रुप फोर। क्या हो गया आपका? ग्रुप फोर हो गया। ना ग्रुप फाइव, ग्रुप सिक्स और ग्रुप जीरो के बारे में बात करें, ध्यान दीजिएगा फ्लो चार्ट में। ग्रुप फाइव में कैल्शियम आता है, बेरियम आता है और स्ट्रोंशियम आता है। बोलो कौन कौन आता है? इसमें आपको सर कैल्शियम प्लस टू देखने को मिलेगा, Ba plus two देखने को मिलेगा, एस आर प्लस टू देखने को मिलेगा, एस आर प्लस टू देखने को मिलेगा। ये तीन आयन हमको देखने को मिल रहे हैं, calcium plus two, Ba plus two, S R plus two. इसमें ग्रुप रिएजेंट जो डाला जाता है, ग्रुप रिएजेंट जो डाला जाता है, ग्रुप रिएजेंट होता है अमोनियम कार्बोनेट और अमोनियम हाइड्रोक्साइड। बोलो कौन होता है? अमोनियम कार्बोनेट और अमोनियम हाइड्रोक्साइड होता है। चाहे कैल्शियम प्लस टू हो, चाहे बेरियम प्लस टू हो, चाहे स्ट्रॉन्शियम प्लस टू हो, अगर इस पे हम ग्रुप रिएजेंट डालते हैं मेरे बच्चे तो कैल्शियम का कार्बोनेट, बेरियम का कार्बोनेट, बोलो किस किस का कार्बोनेट? कैल्शियम का कार्बोनेट, बेरियम का कार्बोनेट और मुझे स्ट्रॉन्शियम का कार्बोनेट देखने को मिलेगा। तीनों के व्हाइट प्रेसिपिटेट होते हैं, लेकिन सिर्फ इनमें से आप बेरियम जो है वो Na2CrO4 के साथ with Na2CrO4 only barium form precipitate, not calcium plus two and Sr plus two। और वो जो प्रेसिपिटेट बनता है वो हमको BaCrO4 का देखने को मिलता है। किसके साथ? Na2CrO4 के साथ। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ये ग्रुप फाइव है। चलिए ग्रुप ग्रुप सिक्स में आता है Mg प्लस टू और इसका कोई ग्रुप रिएजेंट नहीं होता है, ग्रुप रिएजेंट कुछ भी नहीं होता है और कोई ग्रुप रिएजेंट नहीं है, तो याद रखना इसका टेस्ट कैसे किया जाता है। Mg प्लस टू पे Na2HPO4 डालते हैं अमोनियम हाइड्रोक्साइड की प्रेजेंस में, हमारा MgNH4PO4 बनता है जो कि फर्दर गर्म करने पे Mg2BO, अरे रे Mg2BO7 के क्या देता है? व्हाइट रेसिड्यू देता है। ये हो गया ग्रुप सिक्स, कोई ग्रुप रिएजेंट नहीं होता है। And the last is group seven, इसका भी कोई ग्रुप रिएजेंट नहीं है मेरे बच्चे, लेकिन अगर अमोनियम आयन पे नेस्लर रिएजेंट, ग्रुप जीरो में याद रखना सिर्फ अमोनियम आयन आता है, वेरी इंपॉर्टेंट बेटा, इसमें सिर्फ आपको अमोनियम आयन देखने को मिलेगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें सिर्फ आपको अमोनियम आयन देखने को मिलेगा। और इसमें अगर नेस्लर रिएजेंट डाला, नेस्लर रिएजेंट क्या होता है मेरे बच्चे? K two H G I four, K two H G I four होता है, ठीक है, और in basic medium, in basic medium, in basic medium, basic medium, यही क्वेश्चन पूछा जाएगा। नेस्लर रिएजेंट जैसे ही डालेंगे आपको रेड प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है, रेड प्रेसिपिटेट देखने को मिलता है। आपको मैंने ये जो 35 या 36 मिनट कराया ना, ये आपके लिए इतने ज्यादा बेनिफिशियल है मेरे बच्चे की चार से आठ मार्क्स एज इट इज आपको यहां से देखने को मिलेंगे। हर चीज सिंप्लीफाई करके आप लोगों तक फ्लो चार्ट के फॉर्म में ले आया। मुझे कमेंट बॉक्स में बताना क्या ये जो सॉल्ट एनालिसिस का डर था खत्म हुआ? इतना पढ़ लिया ना, this is more than enough. बहुत सेलेक्ट करके इतने को इतना करके आपके सामने फ्लो चार्ट के फॉर्म में लेके आया हूं। बहुत मेहनत लगी थी बेटा, लेकिन मेरा यही मानना है बेस्ट ऑफ क्वालिटी एजुकेशन का हमारा वादा है। Thank you so much, tata bye bye, take care. Comment box में जरूर बताएं डॉक्टर एबीसी ट्रिक से मजा आया या नहीं आया।